आज मैं हर एक ट्रेडर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम का सबसे शानदार सॉल्यूशन लेकर के आया हूं, और वो प्रॉब्लम कौन सी होती है? Over trading. ओवर trading एक ऐसी बीमारी है जो हर ट्रेडर को कभी ना कभी पकड़ जरूर लेती है। मतलब हर एक ट्रेडर ऐसा होता है जो ये बोलता है कि सर एक बार मेरे को लॉस हो जाता है ना, एक बार मेरे को लॉस हो जाता है तो मैं उस लॉस को रिकवर करने के चक्कर में ही और लॉस पे लॉस करता रहता हूं और तब तक नहीं रुकता जब तक या तो मार्केट बंद नहीं हो जाता या मेरा डीमैट अकाउंट खाली नहीं हो जाता। अगर आप इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हो तो ये वीडियो के अंदर पहले तो हम समझेंगे कि ओवर trading लोग करते क्यों हैं, और एक ऐसा सोल्यूशन दूंगा मैं आपको ओवर trading का। ये कोई साइकोलॉजिकल सोल्यूशन नहीं है, टेक्निकल सोल्यूशन है। आप ओवर trading कर ही नहीं पाओगे, आप चाहोगे तो भी नहीं कर पाओगे। ऐसा सोल्यूशन मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को एंड तक देखें एंड अपनी trading को इंप्रूव करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि ऐसे बेहतरीन वीडियोस जब जब अपलोड हो तो आपके पास उसका एक नोटिफिकेशन हमेशा आ जाए। Without wasting any time let's get started. तो देखो यार, सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि ये ओवर trading आती कहां से है। ह्यूमंस के अंदर दो बड़े इमोशंस होते हैं, एक होता है फियर और एक होता है ग्रीड। ठीक है, मेजॉरिटी ट्रेडर्स को यह लगता है कि उनको फियर होता है लॉस का और ग्रीड होती है प्रॉफिट की, जो कि सही है। लेकिन एक बार जब आप ट्रेड ले लेते हो तो उसके बाद आपको फियर होता है प्रॉफिट का और ग्रीड होती है लॉस के टाइम पर। मतलब ये नहीं कि आपको प्रॉफिट हो जाएगा इसका आपको डर है। जब भी आप प्रॉफिट में हो तो एक चीज याद करो, आप अपने trading करियर को रिकॉल करो, याद रख, याद करो दो सौ रुपए का प्रॉफिट होता है, या मान लेते हैं किसी का कैपिटल बड़ा है तो दो हजार का प्रॉफिट होता है, इससे ही बड़ा कैपिटल है तो बीस हजार का प्रॉफिट हो रहा होता है, जबकि होना इसका प्रोबेबली फाइव एक्स चाहिए। मतलब दो सौ जिसका कैपिटल दस हजार या बीस हजार या पचास हजार है उसका हजार रुपए प्रॉफिट होना चाहिए, दो हजार वाले का दस हजार होना चाहिए, बीस हजार वाले का एक लाख होना चाहिए, ये प्रॉफिट्स होने चाहिए। लेकिन आपको दो सौ रुपए के, दो हजार के या बीस हजार के प्रॉफिट पर ही आपके मन में एक डर आने लग जाता है कि कहीं प्रॉफिट मेरे पास से चला तो नहीं जाएगा। और वहां पर ग्रीड काम नहीं कर रही होती, क्योंकि अगर ग्रीड काम कर रही होती तो आप इस प्रॉफिट को होल्ड करते, लेकिन फियर काम करने लगता है और आप इस प्रॉफिट को बुक कर लेते हो। क्यों? क्योंकि आपको ये लगता है कि मेरे को इससे ज्यादा प्रॉफिट नहीं होगा या फिर ये होता हुआ प्रॉफिट भी मेरे पास से चला जाएगा। सेकेंडली, जब आप लॉस में होते हो तो आपका रिस्क मैनेजमेंट आपको बोलता है कि लेट से आपका कैपिटल एक लाख रुपए है तो इस पे आपको हजार रुपए का ही रिस्क लेना है। जैसे ही आप हजार के लॉस में आते हो, क्या आप उसे बुक करते हो? Most of you will say नहीं करते सर, हम लोग बुक नहीं करते। Why? Because you become greedy. आप ये बोलते हो कि यार थोड़ी देर और वेट कर लेता हूं, ये हजार रुपए का लॉस जो है ये पांच हजार के प्रॉफिट में बदल जाएगा, या फिर लॉस अगर दो हजार का हो गया तो भी बुक नहीं करोगे, ऑलरेडी लिमिट से बाहर आ गए फिर भी बुक नहीं कर रहे। क्यों? क्योंकि ग्रीड है कि इस लॉस को हम प्रॉफिट में कन्वर्ट करें। अब ये जो दो इमोशंस हैं इनका ओवर trading से क्या लेना देना। देखो, क्योंकि ओवर trading मेजोरिटी लोग करते हैं लॉस के बाद में, काफी लोग प्रॉफिट के बाद भी करते हैं, लेकिन पहले हम ये समझते हैं कि लॉस के बाद ज्यादा क्यों करते हैं। मान लेते हैं आपको लॉस होता है हजार रुपए का, ठीक है, आपका कैपिटल था वन लाख रुपीस, तो हजार रुपए का लॉस आप झेल सकते हो, रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से आपका वन परसेंट का नुकसान हुआ, कायदे से आपको अब trading बंद कर देनी चाहिए। लेकिन ग्रीड, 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 ग्रीड मतलब लालच। आपको ये लालच होता है कि क्यों ना अभी मार्केट लेट से आपको लॉस हो गया ग्यारह बज के पंद्रह मिनट तक, अब दिमागदार ट्रेडर क्या करेगा, अपना लैपटॉप की स्क्रीन बंद करेगा, कोई और काम करेगा, सो जाएगा, खाना खाएगा, जिम जाएगा, जो करना है करेगा, लेकिन मार्केट नहीं देखेगा। आप मार्केट देखते रहोगे और आप इस हजार रुपए के लॉस को रिकवर करने की अपॉर्चुनिटीज ढूंढते रहोगे, और आपको अपॉर्चुनिटी नहीं भी मिलेगी तो भी आप हर रेड कैंडल को सेलिंग अपॉर्चुनिटी और हर ग्रीन कैंडल को बाइंग अपॉर्चुनिटी मानकर trade करने लग जाओगे। और जब आप इस विशियस साइकिल के अंदर एंटर कर जाते हो कि आप हर एक रेड ग्रीन कैंडल को बाय सेल सिग्नल समझ रहे हो, तो आप एक स्पाइरल में चले जाते हो जिसमें आपका सिर्फ एक ही काम होता है, trade लेते रहना और इस हजार रुपए के लॉस को रिकवर करने की कोशिश करते रहना। एट द एंड क्या होता है, आप बहुत ज्यादा ब्रोकरेज दे चुके होते हो एंड उससे भी ज्यादा आप अपना नुकसान करा चुके होते हो। जो सुबह तक हजार रुपए था वो साढ़े तीन बजे तक आठ नौ दस हजार रुपए तक आ जाता है और कई बार लोगों के कैपिटल भी जीरो हो जाते हैं। तो I hope आपको रूट कॉज इसका समझ आ गया, हमारा लालच कि हम इस लॉस को जो है प्रॉफिट में कन्वर्ट कर लें या फिर इस लॉस को रिकवर कर पाए कुछ हद तक। अब इसका सोल्यूशन क्या है सर? तो इसका सोल्यूशन मैं आपको समझाना चाहता हूं। मेरे फोन की स्क्रीन पर हम लोग एक बार फटाफट से आ जाते हैं। तो जैसा आप लोग देख सकते हो, मैं अपने धन ऐप को मैंने ओपन करा, लॉगिन किया और यहां से ओपन करते ही मेरे को जाना है सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स में जाते ही आपको एक ऑप्शन दिखेगा जिसका नाम है ट्रेडर्स कंट्रोल। अब ये एक ऐसा फीचर है, धन ऐप आपको ऐसा फीचर दे रहा है गाइज, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूं, अगर ये फीचर तब आया होता जब हम लोगों ने trading स्टार्ट करी थी बैक इन 2019, 2020, 4 5 6 साल पहले अगर ऐसे फीचर्स दे रहे होते तो बहुत सारे लोगों के नुकसान बच जाते। बट एनीवेज, अब आपको क्या करना है, देखो ट्रेडर्स कंट्रोल पर आप जैसे ही जाओगे आपको यहां पर एक लिस्ट मिलेगी, बहुत सारे यहां पर फीचर्स आपको मिलेंगे। सबसे पहला trade SOS, alert on over trading. Over trading का ये जो अलर्ट है, आपको बस एक छोटा सा काम करना है। जैसे ही आप ओवर trading अलर्ट पे क्लिक करते हो आपको यहां पर एक ऑप्शन लिखा हुआ आता है, set daily limit for trades, daily limit for executed trades. मतलब मान लेते हैं यहां पर जैसे 25 लिखा हुआ है तो आप इसको एडिट 15 कर देते हो। फॉर एग्जांपल यहां पे मिनिमम लिमिट 15 की है, लेट्स से आपने 15 कर दिया। अब जैसे ही आप 15 से ज्यादा ट्रेड्स पर जाओगे, जैसे ही आप 15 से ज्यादा ट्रेड्स पर जाओगे आपके पास एक एसओएस अलर्ट आ जाएगा कि भाई आपने अपनी डेली trading लिमिट को क्रॉस कर दिया है। उसके बाद भी अगर आपको ये लगता है कि भाई नहीं, मैं अभी भी नहीं रुक पा रहा हूं, तो उसके बाद सेकंड ऑप्शन आपके पास होता है kill switch. Kill switch activate करते ही आपके पास में 24 घंटे तक, अगले, अगले दिन तक, मतलब जब तक अब मार्केट वापस नहीं खुलता, यानी नेक्स्ट डे लेट्स से मंडे को आपने 3 बजे किल स्विच ऑन कर दिया, तो आप ट्यूसडे को सुबह सवा नौ बजे तक कोई trade नहीं ले पाओगे। जब मार्केट खुलेगा तभी आप trade कर सकते हो। मतलब एक नए trading सेशन में ही आपका ये, अ, trading एक तरीके से तब तक के लिए टर्मिनेट हो जाएगी, सस्पेंड हो जाएगी और आप trade नहीं ले पाओगे। तो ये आपको बहुत ईजीली अच्छे से प्रोटेक्ट करेगा अपने खुद के इमोशन से, अपनी खुद की ओवर trading से। अब इतना काम तो आपको खुद करना पड़ेगा कि आप जाकर एक किल स्विच ऑन करो। मेरे को पता है आपको हो सकता है बड़ा दुख हो कि यार मैं आज trade नहीं कर पाऊंगा, लेकिन आप trade कर भी लोगे तो भी आपको और ज्यादा नुकसान ही होगा। हायर चांसेस यही है कि आप लॉस में निकालोगे वो दिन और ज्यादा नुकसान करके आप उस दिन मार्केट से जाओगे। तो उससे अच्छा ये है कि उस दिन trade ही ना करें और अपने किल स्विच को एक्टिवेट कर दें। तो आई होप आप समझ पाए होंगे कि कैसे आप धन ऐप की, अ, मदद से अपनी ओवर trading को लिमिट कर सकते हो और अपनी trading को इंप्रूव कर सकते हो। All you have to do is description में जाओ, आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक को यूज करके अपना अकाउंट ओपन करवाओ एंड ये सारे फीचर्स का एक्सेस आपको मिलेगा। और भी बहुत सारे फीचर्स हैं ट्रेडर्स कंट्रोल के ऊपर, जिनके ऊपर मैं आगे आने वाले टाइम में वीडियोस लाता रहूंगा, जो आपको एक बेटर ट्रेडर बनने में बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं। So thank you so much for watching and this is Divyam Parashar signing off. Take care, bye bye.